अर अगली खबरारे महिला सोसर को लेके दरासलिया खबर गुना की है जहां एक छात्रा अपने सामने रहने वाले मंचले युवक से इतना डरी हुई है कि उसने स्कोल जाना छोड़ दिया है छात्रा दसवी तक पढ़ी है लेकिन मंचले के डर से इस साल उसने ग्यारवी में एडमीशन ही नहीं दिया लड़की के परिवार के लोग तक दरे हुए हैं वे भी छात्रा को घर से बाहर नहीं निकलने देते माता पिता को कहीं जाना हो तो छात्रा के बड़े भाई को घर पर छोड़ना पड़ता है युवक का खौफ इस कदर भर गया है कि वो ना घर के बाहर खड़ी हो सकती और ना छट पर जा सकती है घर की चार दिवारी के अंदर अपना समय गुजारती है यह मामला सहर के बूरे बालाजी इलाके का है जहां रहने वाले 17 साल की छात्रा की पिता और मा ने गुणा करेक्टर को आवेदन दे कर सिकायत की है उन्होंने सिकायत में कहा है कि कई बार थाने में सिकायत कर चुके हैं लेकिन कोई कारिवाही नहीं हुई मनचले का मनोबल बढ़ता जा रहा है ऐसी स्थती में बेटी को सुरक्षा देने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है युवाग पिछले दो साल से परिशान कर रहा है मामले में कलेक्टर फ्रैंक नोबल ए ने कहा कि मंगलवार को ये मामला सामने आया है एस्पी को भी इसकी जानकारी दी गई है सबसे पहरे लड़के वाले मामले को हल करने के प्रयास किये जा रहे हैं एक बार ये मुद्धा हल हो जाए तो फिर लड़की की भी काउंसलिंग करा कर उसे फिर से पढ़ने के लिए राजी किया जाएगा पुलिस भी अपनी कारवाही कर रही है पड़ाने नहीं देते हैं और आवारा गुंदा गरीव बताते हैं और राश्त मंदिल के वाल में खूब आवारा खूब गूमते हैं